हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जिनेंद्र, जय श्री महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे इस वीडियो में, जहां पर हम लेंगे इक्विटी मार्केट की अपडेट्स। इक्विटी मार्केट की कल की रणनीति के ऊपर बातचीत करने से पहले, कल है मंगलवार, आज था सोमवार, अभी बज रहे हैं 3:44। मार्केट बस अभी अभी 14 मिनट पहले बंद हुआ है। तो कल की रणनीति के ऊपर बातचीत करने से पहले, कल है 9 तारीख, 9 जून। कल की रणनीति के ऊपर बातचीत करने से पहले हमने आज के लिए क्या रणनीतियां बनाई थी, कहाँ सपोर्ट रेजिस्टेंस लिए थे Nifty के, Bank Nifty के, क्या हाई लगा, क्या पोस्ट लगा, क्या बाजार हमारी रेंज में रहा, क्या आप लोगों को वीडियो देखने का फायदा हुआ, कौन से Stocks को बाय करने कहा था, कौन से Stocks हमारे डीपी मैंने अपनी होल्डिंग में पड़े हुए थे, कौन से Stocks में स्टॉप लॉस हुआ, उसका छोटा सा पोस्टमार्टम कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। किक नहीं मिल रही आप लोगों की तरफ से, यानी वही बस, यानी ऑलमोस्ट मुझे अभी आप लोगों के समक्ष वीडियो अपलोड करते हुए 230 दिन हो चुके हैं, 230 डेज। और 230 डेज में मैं आप लोगों को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच नहीं, मेरे ख्याल से ऐसे 50 कम से कम, या फिर 20 पकड़ लो, 50 पकड़ लो, 20-25 पकड़ लो, चमत्कार दिखा चुका हूँ। जब मार्केट गिर रही थी तब आप लोगों को आइडेंटिफाई किया, जब मार्केट बढ़ने वाली थी तब आइडेंटिफाई किया, सब आइडेंटिफाई करके। और इनफैक्ट कई दफ़ा तो अपने लेवल कट टू कट चलते हैं, यानी कि जो रेजिस्टेंस लेवल दिया है वहाँ से आपको बाजार टूटता हुआ भी दिखता है, जहाँ सपोर्ट लिया लेवल दिया वहाँ से सपोर्ट लेकर बाजार बढ़ता हुआ दिखता है। तो भी आगे यार 230 डेज हो गए, अब थोड़ी एक्सपेक्टेशन तो रखनी चाहिए। वायरल नहीं हो पा रहे हैं लोग, टिकटॉक में वायरल हो जाते हैं लोग, फेसबुक में वायरल हो जाते हैं, यानी बेफिजूल की बातें करके भी वायरल हो जाते हैं। और अपन काम की बात कर रहे हैं, लोगों को पैसा बनवा के देने की बात कर रहे हैं, फिर भी वायरल नहीं हो पा रहे। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं किक नहीं मिल रही है। आप लोग लाइक भी नहीं कर रहे, आप लोग कमेंट भी नहीं कर रहे, आप लोग बता भी नहीं रहे कि कहाँ पर सुधार की ज़रूरत है। तो इंटरेक्शन भी कम हो गया है और अप्रिसिएशन भी नहीं मिल रहा, इसलिए थोड़ा सा शायद डर लग रहा हूँ। बच्चों को भी स्कूल जाने से पहले हम लोग चॉकलेट देते हैं या फिर बोलते हैं कि भाई आप अच्छा परफॉर्म करोगे तो आपको ये दिलाया जाएगा। तो मुझे आप लोगों के अप्रिसिएशन, मुझे आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। वही मेरी किक है। जैसे बच्चों के लिए वो चीज़ें किक होती, किक बच्चों को वो लालच किक देता है, वैसे मुझे आप लोगों का अप्रिसिएशन किक देता है। थोड़ा सा सहयोग करिए, थोड़ा सपोर्ट करिए, थोड़ा सा मोटिवेट करिए, ताकि और मज़ा आए काम करने में। एक हमारे पास स्टॉक पड़ा हुआ, नहीं स्टॉक की बातचीत नहीं, पहले Nifty Bank Nifty की बातचीत करते हैं। Nifty का आप लोगों को फ्राइडे को मैंने वीडियो अपलोड कर दी थी, यानी कि 5 तारीख को अपलोड कर दी थी वीडियो, आज है 8 तारीख। आप लोगों को रेजिस्टेंस स्पेसिफाई किया था 10,310 का। बाजार बंद होता है, बाजार के 10-15 मिनट के अंदर ही मैं वीडियो अपलोड कर देता हूँ, यानी कि कहीं से कोई कॉपी पेस्ट करने की संभावना ही नहीं रहे। इसीलिए मैं आप लोगों के सामने टाइम मेंशन करता हूँ कि भैया अभी इतना टाइम हो रहा है, 10-15 मिनट में दुनिया मेरा कॉपी कर सकती है वीडियो, लेकिन हमारे पास ऐसी कोई गुंजाइश नहीं होती और हम चाहते भी नहीं और हमको ज़रूरत भी नहीं है। इसलिए मैं टाइम लेता हूँ, टाइम मेंशन करता हूँ। 10,310 का आप लोगों को रेजिस्टेंस मेंशन किया था और ये वीडियो फ्राइडे को ही अपलोड हो गई थी। 10,318 का इसका हाई पोस्ट हुआ है, 10,113 का इसका लो पोस्ट हुआ है, 9,990 का सपोर्ट बताया था और मैजिकल फिगर बताया था आपको 9,750 के। क्लोज हुआ है आज 10,165 में, यानी हाई रहा है कट टू कट हमारा, सिर्फ 8 पॉइंट ऊपर गया और वहां से 200 पॉइंट रह गया। तो ये होते हैं लेवल्स के कमाल। यहाँ पर वापस से अपना डायलॉग कहना चाहूँगा, बहुत लोगों ने पैसा बनाया, 310 का रेजिस्टेंस देख के बहुत सारे लोगों ने पुट बाय किया था, बहुत सारे स्क्रीनशॉट आए। Nifty का सेल कॉल भी जनरेट हुआ था हमारी तरफ से प्राइवेट टेलीग्राम चैनल में। यहाँ पर अपना एक डायलॉग कहना चाहूँगा, सुबह से लेके शाम तक क्यों करना मर मर के पैसों के लिए काम, आइए आप और हम कुछ ऐसा करें जहाँ पैसा करे पैसे के लिए काम। कल के इसके जो सपोर्ट निकल के आ रहे हैं 9,980, 9,825 का इसके रेजिस्टेंस निकल के आ रहे हैं। मुझे बाजार ओवरऑल थोड़ा सा रेंज बाउंड लगता है, यानी कि ना कोई बहुत बड़ी भारी तेजी दिख रही है, ना ही कोई बड़ी भारी मंदी दिख रही है। वापस से रेजिस्टेंस फेस कर सकता है 10,310 के आसपास, और अगर उसको कन्विंसिंगली ब्रेक करता है, आगे के लिए बात करता हूं मैं, तो 10,500 तक जा सकता है। 10,310, 10,325 और 10,515 तक। ओवरऑल मुझे ऐसा कोई बड़ी भारी कल के दिन में कोई तेजी और मंदी नहीं दिख रही है। सपोर्ट क्लियर है, 9,980 का पहला सपोर्ट, 9,825 का दूसरा सपोर्ट। 9,980 के नीचे लगता नहीं है और ऊपर ओवरऑल 10,350 के ऊपर लगता नहीं है कल के लिए। बात करता हूँ Bank Nifty की। Bank Nifty के आज आप लोगों को रेजिस्टेंस लेवल बताया था 21,510 का, सपोर्ट लेवल बताया था 20,550 का। इसका रेजिस्टेंस लेवल, इसका आज हाई पोस्ट हुआ है 21,775 का, लो पोस्ट हुआ है 20,870 का, क्लोज हुआ है 21,170 में। रेजिस्टेंस लेवल बताया था 21,510 का, हाई पोस्ट किया 21,775 का, वापस से वहां से ढह गया। जब 775 के ऊपर गया, यहाँ पर आप लोगों को किस तरह से स्ट्रेटजी बनानी चाहिए मैं आपको बताता हूँ। एक तो जब 550 का, 500 के आसपास का अपना लेवल दिया हुआ था, 500 के ऊपर जब ट्रेड करा रहा है तब आप लोग वहां पर एक बाय की रणनीति बना सकते थे। बाय की रणनीति बनाते थे 200-250 पॉइंट आराम से मिलते थे। लेकिन जब ये तोड़ दिया था, यानी जो 500 का हम लोगों ने लेवल लिया था, जब इसको वापस से तोड़ा था तो आप वापस से इसको सेल कर सकते थे। ये आप अपनी रणनीतियाँ बना सकते हैं, मैं तो आप लोगों को लेवल्स दे सकता हूँ, लेकिन इस तरह की रणनीतियाँ बनती है मार्केट में।
कल के लिए इसके सपोर्ट निकल के आ रहे हैं Bank Nifty के लिए 9 तारीख के लिए 20,550, 20,100, रेजिस्टेंस नजर आ रहे हैं 21,325, 22,200 और मैजिकल फिगर बन के आ रहा है 20,100 का। 20,100 का मैजिकल फिगर Bank Nifty का, 9,825 का मैजिकल फिगर Nifty का। मैजिकल फिगर हमारे ऐसे फिगर होते हैं जिनके ऊपर चलने पर बाजार होता है तेज, जिनके नीचे चलने पर बाजार होता है मंदा। अभी बाजार कल के लिए लग रहा है रेंज बाउंड। चलिए बात को आगे बढ़ाता हूँ, बात करता हूँ स्टॉक स्पेसिफिक की। आज रिलायंस को बाय करने कहा था 1553, 1559 के आसपास। आज इसका लो पोस्ट हुआ है 1565, एग्जीक्यूशन नहीं हो पाया। दूसरा आप लोगों को बाय करने कहा था 3990 के आसपास डॉक्टर रेड्डी। टेलीग्राम में मैंने अपडेट कर दिया था 3975 के 3974.90 का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए और निकल जाइएगा। स्टॉप लॉस हो गया, हार्डली कितना नुकसान हुआ वहां पर 0.38% का नुकसान हुआ होगा। दो ही कॉल लिए थे, एक एग्जीक्यूट हुआ, एक एग्जीक्यूट नहीं हुआ, लेकिन दूसरी जगह कमाया है शानदार मुनाफा। कौन सा स्टॉक था? इन्फोसिस हम लोगों ने बाय किया था 1 जून को, ये मंथ के फर्स्ट डे में इन्फोसिस को बाय किया था 697 के आसपास, 724 के आसपास आज इसका प्रॉफिट बुक किया। आज 725.80 के आसपास का इसने हाई पोस्ट किया है, 720.83 में क्लोज हुआ है। तो इन्फोसिस ने आज हमको दिया है कम अप्रॉक्सीमेटली 3.90% के आसपास का प्रॉफिट, 3.38% इधर चला गया। तो मोटा माटी इन्वेस्टेड कैपिटल का 3.5% तो हम लोगों ने निकाल ही लिया, यानी छोड़ा नहीं बाजार को। चलिए बात को आगे बढ़ाता हूँ, बात करता हूँ कि कल के लिए कौन से Stocks नजर आ रहे हैं। कल आईसीआईसीआई बैंक को सेल करेंगे 362, 364 के आसपास, 367.10 का स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे, 358, 355.50 का टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे। दूसरा स्टॉक होगा आईबुल, आईबुल को सेल करेंगे 157, 158.50 के आसपास, 157.50, 158.50 के आसपास, 150, 160, 160 का स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे, टारगेट 150 और 144 के। तीसरा स्टॉक होगा हमारा आईटीसी, आईटीसी 199 और 200 के आसपास सेल करेंगे, 202, 202 रुपये 10 पैसे का स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे, टारगेट 195 के। चौथा स्टॉक होगा हमारा एसबीआई बैंक, एसबीआई बैंक को सेल करेंगे 188.50 से 190 तक की रेंज में, 192.10 का स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे, 184 और 180 तक के टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे। तो ये होंगे हमारे कल के लिए चार स्टॉक। चूंकि चारों की चारों स्टॉक हमारे सेल कॉल है। और मैं बात करता हूँ Nse Cash Nifty 50 के Stocks की, Nse Equities के लेवल्स की, फ्यूचर एंड ऑप्शंस की बात नहीं करता हूं। तो अगर आप लोग सेल करते हैं तो आप लोगों को इंट्राडे में काटना होता है, यानी जब मैं आप लोगों को सेल कॉल देता हूं तो वहां पर आप लोगों को कोई टेंशन नेक्स्ट डे के लिए कैरी फॉरवर्ड नहीं करनी होती है। और Nifty Bank Nifty की मैं बात करता हूं करंट मंथ एक्सपायरी की, यानी कि मैं आज बात जो भी Nifty और Bank Nifty के जो लेवल्स शेयर करता हूं वो मैं बात कर रहा हूं जून 25 जून की जो एक्सपायरी है 2020 की। आशा करता हूँ आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। पसंद आ रहे हैं तो धपाक से एक लाइक का बटन जरूर दबाइए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ जरूर शेयर करिए ताकि ये फैमिली एक्सपांड हो सके और दूसरे लोग भी मेरे बताए हुए लेवल्स को एंजॉय कर सकें और मुनाफा बना सकें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारी सोशल मीडिया की लिंक होती है, आप चाहें तो सब जगह जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म होता है, आप चाहें तो उसको क्लिक करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और एग्जीक्यूट कर सकते हैं मेरी बताई हुई रणनीतियों को। Thank you so much for watching my video. जय हिंद, जय भारत।